आपको पता चल गया होगा इसके आवा से कितनी क्रिस्पी बनकर तैयार हुई है वह भी लेप्ट ओवर राइच से है ना इंट्रेस्टिंग हेलो व्यूवर्स नमस्ते वेल्कम बेर तुमाई चैनल अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्ल चैनल हम इसे एक मिक्स्चेर जार में डाल देंगे और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे यह दिखिए मैंने डाल दिया है और अभी इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे मतलब स्वाद अनुसर और थोड़ा पानी डालेंगे पानी अब देखके डाल दीजेगा क्योंकि हमें एक स्मूर्थ प्याटर चाहिए होगा चलिए ग्राइंड हो चुका है अभी अभी हम इसे एक बोल में ट्रांसफर कर देंगे हम इस पेस्ट में अभी डालेंगे यह सारी चीजें इसमें हैं दो चमस भरके मेदा अभी हम डालेंगे इसमें एक चमस भरके कर्ण फ्रॉर यह बरा चमस से भरकर एक चमस देखे कर्ण फ्रॉर ओप्सनाल है लेकिन इससे डालने से इसका क्रिस्पिनस और थोड़ा बढ़ जाएगा और अभी हम डालेंगे बेसन एक तो बेसन बाइंडिंग का काम करेगा और इसमें कुर्पूरे का कलर जो है बेसन डालने से वो आ जाएगा तो आप इसमें बेसन ज़रूर डालेगा मैंने अभी 3 चमश डाला है और इसे हम थोड़ा मिक्स कर लेंगे और बाकी बेसं को हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डाल देंगे बेसं यहापर में 6-7 चमच भर के डाला है खाने का चमच अभी हम थोड़ा सा कास्मीरी डेट छिली पाउडर डाल देंगे इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे हम चमच के बराबर इसे आप अच्छे से मीक्स कर लीजिएगा हम इसमें कुछ भी सोडा वगरा नहीं डालेंगे बस एक दो मिनिट इस तरह से फैंट लीजिए आप यह दिकी मेरे पास एक नमक प्याकेट है इसमें हम बैटर भर लेंगे आपके पास अगर दूद के पैकेट या फिर अईल के पैकेट जो भी पैकेट है आप इसमें भर सकते हैं अभी हम इसे इस तरह से ग्लास में रखके डाल लेंगे इस तरह रखके डालने से आपको भरने में आसानी होगी इस बैटर को आप इस पल्थिन के पोने में ले जाएए और इसे इस तरह से इकठा करके एक रबर बेंड डगा लिजिए बस हो गया अगर आपके पास केक सदाने की पाइपिंग बैग है तो आप इसमें भी बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं अब हम इसमें एक कट लगा लेंगे इसकोने में आप बहुत चोटा या फिर बहुत बढ़ा कर्ट मत लगाईए बस एक मीडियम साइस के कट लगा लीजिए अगर मोटा निकलेगा तो हमें बहुत ज्यादा देर तक तलना पड़ेगा देखिए इस साइस का निकलना चाहिए अब इस तरीके से भी कर सकते हैं एक जब दो आप इस तरीके से भी इसमें प्याटर डाल के निकाल सकते हैं जब कड़ाई के तरफ कड़ाई मैंने ऐल पेले से गरम करक dual कर लिजीयए और बाद में इसे पुड़ा कॉरणी कर लिजी सब कर लिजीए ट्रेम को देखningar में 3 तरीका बताऊंगी कड़ाई में इस तरह से आप हाथ लगा के से कड़ कर लिजिए यह थोड़ा रिस्की है अगर कर सकते हैं तो आप इस तरह से कर लिजिए नहीं तो आगे देख लिजिए मैं क्या कर रहा हूँ अभी कड़ाई के अंदर जितना आ रहा है उतना ही आप डाल दीजिए देखिए में पूरा डाल चुकी हूँ इसे आप लोट टू मीडियम फ्लेम पे ही तल दीजिए बीच-बीच में आप पुलोट-पुलोट करते रहिए इस तरह से आप 5-7 मिनिट तल दीजिए इसके बाद में और एक बार इसे तलना है अभी 6-7 मिनिट हो चुका है हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे अभी आप देखिए में दूसरा तरीका बता रही हूं आपको यह देखिए मेने थोड़ा थोड़ा निकाल रही हूं और इसे कट कर रही हूं एक कैची से आपको इस तरह से आप जितना आ रहा है कड़ाई में आप निकाल लेजिए और इसे लोट मीडियम फ्लेम पे 5-7 मिनिट तक तर लेजिए और निकाल लेजिए अभी मैं आपको दिखा रही हूं तीसरी तरीका जो है चकला में कर से आप देख सकते हैं स्क्रीन पर इस तरह की जाली लगा के मैंने अभी निकाल रही हूं आपकी कड़ाई में जितना आ सकता है आप इतना ही डाल लीजिए और इसे भी हम लोट मीडियम फ्लेम पे तलेंगे 5-7 मिनिट तर अभी मैं सभी कुरकुरे को निकाल दिया है पहले आप सब कुछ तल लीजिए उसके बाद हम लास्ट प्रसेस करेंगे यह दिखिए ओयल को आपको पूरी तरह से गरम कर लेना है और इसके बाद आप सभी कुरकुरे को डाल देंगे ऐसा करने से आपके कुरकुरे अंदर तक क्रिस्पी बनेंगे इसी तरह से आप हाई फ्लेम पे एक से दो मिनिट तल लीजिए आप देख सकते हैं इसका कलर और ज़्यादा देर तक नहीं तलेंगे नहीं तो यह प्लाग कलर का हो जाएगा इस तरीके से आप कुरकुरे को बनाईए बहुत क्रिस्पी बनेगा बचे हुए चावल से आप इसी तरह से कुरकुरे बनाईए अपने बच्चों को दीजिए बच्चे क्या आप बहुत सारे इस तरह से बना के रख लीजिए बड़े भी इसे खाने के लिए पागल हो जाएंगे इसके आवाज से पता चल गया होगा आपको कि इतनी क्रिस्पी बनी है अभी हम कुछ मसाले आड़ करेंगे इसमें अभी में थोड़ा सा नमक डाल रही हूं और यह काला नमक अभी डाल रही हूं अभी में यहां पर थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाल रही हूं अभी हम डालेंगे थोड़ा सा क्रस्मेरी रेट चिरी पाउडर आप चाहें तो तीखा वाला लाल मिर्स पाउडर भी डाल सकते हैं अभी में थोड़ा सा रोस्टेड जीरा पाउडर डाल रही हूं अभी ह आप इन सभी मसालों को स्कीप करके सिर्फ नमक डालिया और चाट मसाला डाल लीजिए आपका काम हो जाएगा तो अभी हमारा बच्चों की फेवराइट कुर कुरे बनकर तयार हैं मेरे खैल से आप इस टाइप के चीज़ें घर पर ट्राय करनी चाहिए आखिर हमारे बच्च बेल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा और साथ ही में बेल को क्लिक करके आल पर क्लिक कीजेगा सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है थैंक्स पर वाचिंग